SSC je का जो नोटिफिकेशन है उसके बाद आपका पेपर होने वाला है जून में। इसका जो एग्जामिनेशन अभी तक टीसीएस कराती थी, लेकिन अब ये एग्जामिनेशन टीसीएस नहीं कराएगी। सवाल ये बनता है कि ये एग्जामिनेशन कौन कराएगा, और कई बार आपने देखा होगा कई सारी वीडियोस इस बीच आई थी, लेकिन मेरे पास कोई ऐसी कंफर्म न्यूज नहीं थी, लेकिन अब वो कंफर्म न्यूज मेरे पास आ गई है, इसलिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि अब जो पेपर है वो टीसीएस नहीं, क्यूबेस्टन कंसल्टिंग प्राइवेट लिमिटेड कराने वाला है। ये खबर अभी अभी जो लेटेस्ट अपडेट हुई है उनतीस फरवरी को हुई है, यानी कि यानी कि आप यूं कह सकते हैं कि शायद नोटिफिकेशन डिले होने का एकमात्र कारण यह भी हो सकता है कि उनतीस तारीख को नोटिफिकेशन देना था, लेकिन ये लोग कंफर्म ही नहीं कर पाए थे तब तक कि भाई कौन पेपर कंडक्ट कराएगा। तो ये नोटिफिकेशन निकालने का जो एक आप कह सकते हैं कि एक प्रोसेस है उसको कहीं ना कहीं इस वजह से डिले होना पड़ा, ठीक है ना। लेकिन अब आप उम्मीद कर सकते हैं कि ये क्लियर हमारे पास एक इंफॉर्मेशन है कि भाई हमारा जो एग्जाम है वो कौन कंडक्ट कराने वाला है, और उसके बेसिस पर आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दस से पंद्रह मार्च तक आप लोगों का जो नोटिफिकेशन है वो भी रिलीज हो जाएगा, ठीक है ना। और अब इस क्लैरिटी के साथ आप अपने एग्जाम के लिए बढ़िया तरीके से प्रिपेयर करिए, और कोई दिक्कत आती है तो वीडियो के नीचे कमेंट करिए और जरूर बताइए। बाकी रोज रात को मैं आठ बजे आप लोगों के लिए यूट्यूब पे लाइव सेशंस ले रहा हूं, ठीक है ना। आप SSC JE के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे साथ तैयारी कर सकते हैं। और नंबर टू, अगर आप SSC JE के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो टेस्टबुक की एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लें, क्योंकि उसके अंदर आप लोगों को SSC JE के regarding test series, mock test मिल जाते हैं, जिसके माध्यम से आप अपनी प्रिपरेशन को और इंप्रूव कर सकते हैं। धन्यवाद।